तो देखना, देखा ना आपने, ये कंटिन्यूएशन में मैंने दूसरी वीडियो बनाई है ताकि लंबी ना हो। देखिए कितने डेकोरेटिव आइटम्स हैं, छोटी-छोटी चारपाई हैं, साइकिल्स हैं, रिक्शाज हैं, और ये लकड़ी का सामान है जो मैं पहले भी आपको दिखा चुकी हूँ, पर फ्रंट से मैंने लिया है आपको दिखाने के लिए कि ये चेस्टर ड्रॉ टाइप है और बहुत सुंदर सामान है। तो ज़रूर आइए और देखिए। ये Dinosaur Park है जिसकी Entry Ticket फिफ्टी रुपीज़ है। अंदर से बहुत ही सुंदर है। मैंने वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो इसलिए आपको नहीं दिखाया है। बहुत बढ़िया है, बच्चे बड़े सब लाइक करते हैं। और ये देखिए पानी भरा हुआ है, एक स्क्वायर प्लेस बनाया हुआ है जिसमें पानी रोका हुआ है इन्होंने, और इसमें छोटी-छोटी गाड़ियां हैं जिसमें छोटे बच्चे ये एंजॉय कर सकते हैं। आप देखिए कितना अच्छा लग रहा है। हर तरह का झूला है, ये झूला है फिफ्टी रुपीज़ इसकी भी राइड है, बहुत ही बढ़िया है। और ये काला खट्टा गोला सभी लाइक करते हैं। थोड़ा सा गर्मी का मौसम शुरू हो गया है। ये दूसरे झूले हैं, बहुत अच्छे झूले हैं। मैं आपको टोटल ये कहूँगी कि मस्ती फन फूड फेस्टिवल है ये। बॉम्बे की भेलपूरी है और भेलपूरी पर मैंने अलग से भी वीडियो बनाई है ताकि आप उसकी रेसिपी देख सकें। खाने के लिए बहुत सारे आइटम्स हैं, ऐसा नहीं है अंदर आके कि आप परेशान होंगे। और झूले भी, ये बड़ा डेंजरस झूला है जो दोनों के बीच में चल रहा है। और आप ये मटेरियल देख सकते हैं, किचन आइटम्स हैं, छोटे-छोटे हैं, बहुत सस्ते हैं, जो सबकी रेंज के अंदर हैं। कपड़े सुखाने की रस्सी है, आलू छीलने का चाकू है, मतलब छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो सभी एक जगह पे मिल रही हैं।
ये आप देख सकते हैं किचन का सामान है, स्टेशनरी है। तो ऐसे करके काफ़ी आइटम्स हैं, गेम्स हैं, बच्चों के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं। कोई फिफ्टीन रुपीज़ का है, ये पेंसिल बॉक्स हैं, तो बहुत सारी चीज़ें हैं, छोटे बच्चे ले सकते हैं और वो इंजॉय कर सकते हैं। आपको मैंने जगह जगह पर Address और फ़ोन नंबर दिया है। ये देखिए कुशन कवर हैं, प्रिंटेड है, कढ़ाई वाले हैं, डिफरेंट कलर हैं, ये सामने लगे हुए हैं। डिज़ाइन देखना चाहें तो आप, बहुत ही खूबसूरती से इन्होंने ये शॉप को लगाया हुआ है और कुछ ना कुछ तो आपको पसंद आ ही जाएगा अगर आप कुशन लेने लगे हैं तो। वेलवेट के भी हैं, बहुत ही बढ़िया डिस्प्ले है और जगह है, स्पेशियस है ये सब। मैं ऊपर से भी आपको ये रखे हुए कुशन दिखा रही हूँ। काफ़ी बड़ी शॉप है, आराम से खरीद सकते हैं। और ये डिफरेंट कपड़े हैं, स्टॉल्स हैं बहुत सारे, मतलब हर कपड़े का अलग रेट है। ये Jewellery की शॉप है, इसमें सब नेक पीस हैं, इयरिंग्स हैं, छोटी छोटी मालाएं हैं, जैसे लेडीज़ अमूमन शॉपिंग करती हैं तो वो सब आइटम्स, रिंग्स हैं। ये देखिए आप, बहुत अच्छे अच्छे नेक पीस हैं, तो मुझे तो बहुत अच्छे लगे ये। आप देख सकते हैं, आइए घूमिए, अपनी चॉइस से ख़रीदिए। मालाएं हैं ये, मोती की मालाएं, जो मेले में <laughs> एक ट्रेडमार्क होता है कि मिलती ही मिलती हैं। बैंगल्स हैं, टॉप्स हैं। तो मैंने एक एक चीज़ आपको दिखाने की कोशिश की है और इनका ये Address मैंने आपको दिया है, चंडीगढ़ फैशन गैलरी है, यानी आप वहाँ जाकर भी ले सकते हैं। और ये देखिए कैमल राइड है, चार्जेस इसके फिफ्टी रुपीज़ हैं। और सबसे सुंदर बात है कि कैमल बहुत सुंदर से इन्होंने डेकोरेट किया हुआ है। आप देखिए कितना खूबसूरत है, फ़ोटो भी खिंचाएंगे तो बहुत सुंदर लगेगी। अब ये देखिए इस स्टॉल पर काफ़ी सारी ये डेकोरेटेड पोटली रखी हैं, आप अपनी ड्रेस के साथ उसको मैच कर सकते हैं। मैजेंटा है, ऑरेंज है, रेड है, फिरोजी है, ब्लैक एंड रेड है, बहुत सुंदर हैं। मिरर वर्क है या सीक्वेंस वर्क है इनके ऊपर, तो बहुत ही अच्छी हैंडमेड है, आप खरीद सकते हैं। और इधर भी ये कुछ डॉग फूड है, सॉरी ये डॉग फूड की शॉप है। तो यानी हर चीज़ अवेलेबल है, आप जाएंगे तो एक छत के नीचे आपको ये सब कुछ मिल जाएगा। और ये कुछ Bags हैं जिसमें आप कुछ डिफरेंट आइटम्स रख सकते हैं। इधर ये जूती लगी हुई है, मोजड़ी जिनको कहते हैं, और ये भी बहुत सुंदर कलर है, आप अपनी ड्रेस के साथ मैच कर सकते हैं। ये आपको ये लैम्प शेड दिख रहे हैं, बड़े अलग से हैं, बहुत अच्छे से डेकोरेटेड हैं। और ये स्विच में लगाने के लिए भी छोटे नाइट लैम्प्स हैं, तो अच्छा लगा, मैंने सोचा आपको भी ये स्टॉल के बारे में बताऊं। लिमिटेड पीस हैं बट सुंदर हैं।
ये कुछ कुर्तीज़ हैं, गाउन हैं, शॉर्ट ड्रेसेस हैं, टॉप हैं, अच्छे हैं, आप अपनी पसंद से ले सकते हैं। हैंगिंग है और आ, कोई भी शायद दो सौ रुपये तीन सौ रुपये से ज़्यादा नहीं है। और ये कुछ बुक्स हैं, बुक्स लवर के लिए बुक्स भी हैं, जो आप बुक पढ़ने के शौकीन हैं तो बहुत सारी बुक्स थी। ये भी एक बड़ी स्टॉल थी, कोई छोटी स्टॉल नहीं थी, काफ़ी सारी बुक्स थी। तो आप ये भी ले सकते हैं, बड़े रीज़नेबल प्राइस हैं। ये देखिए गॉगल्स हैं, तो डिफरेंट इन्होंने हनी सिंह और इनके बना के लगाए हुए हैं। क्वालिटी मैं नहीं बता सकती, बट हाँ डिज़ाइन बहुत अलग अलग थे और रीज़नेबल रेट्स थे। देखिए बच्चों के लिए हैं, तो काफ़ी सारा सामान है, आप अलग अलग इस तरह से देख सकते हैं। ये फिर से आपके कुशन हैं, Bags हैं, ये टेबल रनर हैं जो बीड्स के आजकल आ रहे हैं ना, तो बहुत सुंदर हैं ये भी। और कुशन हैं, पोटली हैं, फिर से गोल्डन हैं, ये बहुत सुंदर हैं, क्लचर हैं और मेटल में भी ये क्लच पर्सेस हैं। <clears throat> ये देखिए गोल्डन कलर की मुझे सुंदर लग रही थी, बहुत ही सफाई से किया हुआ काम है। और 350, 250, 300 इस रेंज के ये पर्स हैं। तो गोल्डन क्लच है। इधर आप आएंगे तो थोड़े बड़े पर्सेस हैं, बीड्स वाले पर्स हैं। तो ये देखिए ये मेटल में हैं, आजकल चल रहे हैं, यानी ये दबते नहीं हैं, बिल्कुल ये फिक्स रहते हैं। ये गोल्डन कलर बहुत सुंदर है, इसमें ऑरेंज भी बहुत सुंदर है। और ये 750 का था, 750। बाकी आप बार्गेनिंग कर सकते हैं, मैंने ख़रीदा नहीं तो इसलिए मैंने बार्गेनिंग नहीं की। और ये मैंने दिल्ली में पहले देखे हैं। ये कुछ स्टॉल है जिसमें वुलन लगे हुए हैं, दोनों तरह के हैं। कुछ स्वेटर हैं, फुल स्लीव, लॉन्ग ड्रेसेस हैं, अच्छे हैं। ये देखिए कस्टमाइज टी शर्ट हैं, इनका नंबर मैंने यहाँ पर आपको दे दिया है, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, तो आप कभी बनाना चाहें तो बनवा सकते हैं। बहुत सुंदर टी शर्ट्स हैं ये देखिए, और 350 की रेंज में इन्होंने बताया है। आपका अपना फ़ोटो है तो आप उसको भी प्रिंट करा सकते हैं। अब ये कुछ Food Stalls हैं, सभी तरह का खाना है, राजस्थानी, पंजाबी, कुलचा, यानी आप घर से खाकर मत आइए, यहाँ पर आपको हर रेट पे मिलेगा। पिज़्ज़ा, भेलपूरी, गोलगप्पे, चाट। अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा ताकि मैं और दूसरे व्लॉग लेकर आपके सामने आती रहूँ।